नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय कुमार झा। शाम के 5:30 बज चुके हैं और अगले आधे घंटे तक आपके सवालों का सबसे बड़ा मंच तैयार है। अगर आपने कमोडिटी में ट्रेड किया है या फिर नया ट्रेड करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि आपके लिए कहां पर कमाई के मौके हों, तो आप सवाल पूछिए। नंबर आप नोट कर लें 02223001634। इसके अलावा आप 02223001635 पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। और आज की चर्चा में हमारे साथ मेहमानों का एक खास पैनल है। हमारे साथ हैं अजय केडिया, केडिया कमोडिटी के एमडी, मनोज जैन साहब हैं पृथ्वी फिनमार्ट के, अमरीश पांडे हैं जी मीडिया संवाददाता, पूनम चंद गुप्ता हैं हल्दी के ट्रेडर हैं और रुपेश गोयल हैं ग्वार ट्रेडर। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चर्चा की शुरुआत ग्वार के साथ। ग्वार में अच्छी रिकवरी आई है तेज गिरावट के बाद, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन एक चावल को लेकर महत्वपूर्ण खबर आई है और गैर basmati चावल एक्सपोर्ट पर जो पाबंदी लगी थी उसमें एक्सपोर्ट के शर्तों में कुछ बदलाव हुआ है। ये बदलाव क्या है, इसका क्या मतलब है, ये बताने के लिए हमारे संवाददाता अमरीश पांडे इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं। अमरीश, क्या बदलाव है ये एक्सपोर्ट की शर्तों में?
मृत्युंजय देखिए, लगातार चावल की कीमतें बढ़ रही हैं। सरकार ने 20 जुलाई को एक प्रतिबंध लगाया था जिसमें एक साफ कहा गया था कि देश से कोई भी चावल एक्सपोर्ट नहीं होगा जिसकी बिलिंग हो चुकी है, जो कंसाइनमेंट ट्रांजिशन में है, जिनकी लोडिंग हो चुकी है, उनको ही बस एक्सपोर्ट की इजाजत थी, वो भी सिर्फ 31 अगस्त तक की इजाजत थी। सरकार ने आज जो ट्रेड नोटिस दोबारा जारी किया है उसमें एक तरह से वो एहतियातन संदेश है वापस उन एक्सपोर्टर्स को कि ये जो एक्सटेंशन की डेट है वो नहीं बढ़ाई जाएगी। दूसरा जो शर्त उसमें सरकार ने रखी थी कि एक्सपोर्ट होगा लेकिन वो सरकार की मंजूरी होगा, ये वाली लाइन सरकार ने इस वाले नोटिफिकेशन से हटा दी है। तो इसका साफ मतलब है कि सरकार महंगाई को देखते हुए एक एहतियाती कदम उठाया है सरकार ने, और किसी भी तरीके का गैर basmati चावल का एक्सपोर्ट नहीं होगा देश से, ये स्पष्ट कर दिया है। 31 अगस्त तक जो कंसाइनमेंट में है, जिनकी है, जो कस्टम को हैंडओवर किए जा चुके हैं, सिर्फ वही हो सकते हैं। एक्सपोर्टर्स ने एक्सटेंशन भी मांगा था उनसे कि हमारे कई सारे दिक्कत आ रही है, उनके लिए एक्सटेंशन दिया जाए। सरकार का ये नोटिफिकेशन ये स्पष्ट अभी तक संदेश यही दे रहा है कि उसमें कोई नया एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा, यानी कि 31 अगस्त के बाद देश से किसी भी तरीके का चावल एक्सपोर्ट नहीं हो पाएगा। मृत्युंजय,
तो मतलब आप ये कह रहे हैं कि अब पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। पहले जो कुछ शर्तों के साथ ढील थी कि जैसे मंजूरी के बाद आप कर सकते हैं, अब वो हटा दिया गया। मतलब अब ये कंप्लीट बैन, मतलब नॉन basmati चावल का एक्सपोर्ट नहीं होगा, राइट अमरीश?
जी बिल्कुल मृत्युंजय, इसको ऐसे समझा जा सकता है कि देश से किसी भी तरीके के नॉन basmati चावल के एक्सपोर्ट पर सरकार ने पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया है।
कंप्लीट बैन, पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है और इसे जो सरकार की तरफ से जो नोटिफिकेशन आया उसमें प्रोहिबिटेड कैटेगरी में इसे डाल दिया गया है। बहुत शुक्रिया अमरीश आपका इस खबर पर डिटेल जानकारी देने के लिए। और ये खबर सबसे पहले अमरीश ने ही आपको, जब ये पहली बार ये खबर आई थी नॉन basmati चावल पर प्रतिबंध वाली, तो उस वक्त भी सबसे पहले हमने आपको ये खबर बताई थी, दिखाई थी। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ग्वार की। और ग्वार में आज ठीक ठाक तेजी आई, करीब 2.25% ग्वार सीड बढ़कर बंद हुआ सितंबर का वायदा। ग्वारगम करीब 2.75% बढ़ा। हालांकि आज पूरे दिन ऊपर नीचे ऊपर नीचे का खेल खूब चला, लेकिन फाइनली मार्केट हरे निशान में बंद होने में कामयाब रहा, तेजी के साथ बंद हुआ। रुपेश गोयल साहब हमारे साथ जुड़े हैं। रुपेश जी, क्या सिचुएशन है ग्राउंड पर ग्वार को लेकर?
ग्राउंड पे ग्वार की जो स्थिति है ना जी, वो दिनों दिन विकट होती जा रही है। अब इसमें दो चैप्टर हैं, एक नहरी ग्वार जो गंगानगर हनुमानगढ़ हरियाणा में आज के दिन जो खेतों में खड़ा है, और एक बीकानेर, जैसलमेर, चूरू, बाड़मेर, नागौर, जो सिंचित और असिंचित दोनों इलाकों में, मतलब इसको बरानी और नहरी का मिक्सचर है। गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की क्रॉप आज के दिन अभी ठीक खड़ी है, मतलब सर्वाइवल की लड़ाई लड़ने जैसी बातें उसकी नहीं है, वो अभी 5, 7, 10 दिन और निकाल लेगी। लेकिन जो बरानी बेल्ट जो मैंने आपको बताया, जो कि ग्वार की क्रॉप का 70-75% हिस्सा हो जाता है, वो भूभाग 28 जुलाई को बिजाई वहां क्योंकि लेट होती है, उसके बाद आज 20 दिन हो चुके हैं, उसके ऊपर उनको एक भी सिंगल बारिश नहीं मिली है। और अगले 10-12 दिन का जो पूर्वानुमान लग रहा है 31 अगस्त तक राजस्थान के कुछ पूर्वी हिस्सों में तो बारिश की संभावनाएं हैं, इन इलाकों में वेस्ट राजस्थान में बारिश की संभावनाएं बिल्कुल नहीं है। और अगर ये बारिश नहीं आती है तो ग्वार की इस साल की जो क्रॉप है वो पिछले 7-8 साल की लोवेस्ट क्रॉप आएगी। तो ग्वार का बाजार जो है वो देसी भाषा में कहें तो फट सकता है।
तो कहां तक फटेगा?
ग्वार गम का फेयर प्राइस फिर 15,000 रुपये हो जाएगा जी। अगर ये 31 अगस्त तक बारिश नहीं आई तो ग्वार की क्रॉप का जो साइज है वो अंडर 50 लाख बोरी एक्सपेक्टेड रहेगा। तो गम का जो प्राइस है वो 150 रुपए और ग्वार का प्राइस जो 7,000 रुपए, ये एक फेयर प्राइस हो जाएगा सर।
अच्छा, लेकिन हमने अभी आज मौसम विभाग से भी बात की है, मतलब जो मौसम के साइंटिस्ट हैं, जैसे हमने स्कैमेट के अभी प्रेसिडेंट से बात की कुछ देर पहले, उनका कहना है कि बिल्कुल बारिश होगी ही नहीं पश्चिमी राजस्थान में सितंबर मतलब अगस्त के महीने में। वो तो कह रहे थे कि अब विड्रॉल ही होगा वहां से।
हाँ बिल्कुल
तो हाँ,
बिल्कुल स्थितियां यही हैं और मार्केट इसी पर रिएक्ट कर रहा है। अभी जैसे कुछ 2-3 दिन से चर्चा थी कि 20 और 21 तारीख को राजस्थान के कुछ हिस्सों में बारिश हो सकती है, इसीलिए बाजार को 2 दिन पहले गिराया भी गया था। लेकिन वो हिस्से कोटा जो एमपी के लगता हुआ जो हिस्सा है वो हिस्सा है जहां ग्वार की सोइंग होती ही नहीं है, तो उस वजह से बाजार ने रिएक्ट किया था। अभी ग्वार जो है वो डिमांड सप्लाई को छोड़ के मानसून का एक सट्टा कह सकते हैं, बारिश का सट्टा हो गया है।
रोज 2-3-4% फसल का जो है वो डिग्रेड हो रही है, पौधों को पानी की जरूरत है। ये तो अभी टेम्परेचर जो है वो कल से बढ़ना स्टार्ट होगा। अभी पिछले 4-5 दिनों से ठंडी हवाएं चल रही हैं तो खेतों को फिर भी नुकसान कम हो रहा है। अब जैसे 2 दिनों से गर्मी मौसम वाले जो बता रहे हैं कि अगले एक वीक में गर्मी वापस 40 डिग्री 39 डिग्री तक टेम्परेचर रहेगा, तो ग्वार की खेती के लिए समस्या है सर इस बार, बहुत बड़ी समस्या है इस बार।
अच्छा, ओ तो आप कह रहे हैं कि बड़ी समस्या है, बड़ा दुखद है ये। मतलब हम लोग तो ये चाहते हैं कि समस्या ना हो, बारिश हो जाए ताकि किसानों को राहत मिले, लेकिन अब जो है हकीकत वो है, मौसम विभाग वाले जो बाकी जो वैज्ञानिक हैं मौसम के, वो कह रहे हैं कि बारिश अभी नहीं होने वाली है वेस्ट राजस्थान में। देखते हैं आगे क्या होता है। बहुत शुक्रिया रुपेश गोयल जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, ग्वार पर बात करने के लिए। लेकिन आज टर्मरिक में भी अच्छी खासी तेज़ी आई है और टर्मरिक का जो वायदा है अक्टूबर का वो करीब करीब 5% बढ़ा है और 16,400 के स्तर पर पहुंच चुका है। तेज़ बढ़ोतरी आज हल्दी में दिखी है और बहुत बेतहाशा तेज़ी के साथ, मतलब 736 रुपये बढ़कर हल्दी का जो अक्टूबर का वायदा है वो बंद हुआ है, तो बड़ी तेज़ी। हमारे साथ पूनम चंद गुप्ता जुड़े हैं, हल्दी के ट्रेडर हैं। गुप्ता जी, क्या हो रहा है हल्दी में ये? गुप्ता जी आपको आवाज़ आ रही है?
हाँ जी,
हल्दी में हो क्या रहा है सर ये?
ये एक तो बरसात की काफी कमी है सब।
और
अभी बरसात की काफी कमी है। बरसात हेलो,
सुन रहा हूँ, बोलें बोलें।
बरसात की काफी कमी रहने से हर आदमी का सेंटीमेंट जो एक टाइम पे रुक गया था कि भाई यहाँ पे ये पहला पड़ाव आ गया है, इसके बाद जो तेजी आएगी व्यवहारिक मांग पर ही आएगी। परंतु जो 15 दिन से यहाँ बरसात की काफी खेच है, यही नहीं पूरे हल्दी बेल्ट में बरसात की काफी कमी है। उसको देखते हुए लोगों का ध्यान धोरण चेंज हो रहा है कि इसमें फसल को वो जो ऑलरेडी पहले 30% कम बुआई है और इसमें 5-10% यील्डिंग का फर्क पड़ जाएगा। इसके वजह से वापस तेजी का रुख बन रहा है। इसमें लगता है कि वापस और 5 से 6% का तेजी और आ सकती है इसमें। और मतलब वैसे फिजिकल गिराकी देखा जाए तो फिजिकल गिराकी उतनी जोरदार नहीं है, न एक्सपोर्ट की कोई उतनी जोरदार डिमांड है। फिर भी लोगों का जो सेंटीमेंट है कि नहीं, जो बरसात की कमी है भाई इसमें कैसी भी तेजी आएगी, तो इसलिए थोड़ा तेजी का रुख बनते जा रहा है।
अच्छा, तो आप करें कि इसलिए तेज़ी का रुख बनते जा रहा है और आप करें कि कुछ तेज़ी और आ सकती है, देखते हैं। बहुत शुक्रिया पूनम चंद जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस खबर पर बात करने के लिए। अब जरा अजय जी आप जरा बताएं, टर्मरिक और ग्वार दोनों पर हमने फिजिकल मार्केट से इनपुट लेने की कोशिश की, लेकिन अब जरा आप बताइए कि आपका टेक्निकल चार्ट ग्वार को लेकर, हल्दी को लेकर क्या कहता है?
नमस्कार नितिन जी। डेफिनेटली सबसे पहले अगर गवार की बात करें तो या एज यूजुअल जैसे मैंने पहले भी कहा था, जब भाव करीबन 5400 5500 के थे तो मैंने कहा था कि 15 अगस्त तक मुझे लगता है कि प्राइसेस आराम से 6400 का लेवल दिखा देगा। नो डाउट हमने वॉल्टिलिटी बढ़ते हुए देखी because गवार और बारिश एक साथ चलती है और जिस से हमने अनसर्टेनिटी बनते हुए देखी, मार्केट में मोमेंटम जरूर है। तो फिजिकल मार्केट के जैसे अभी रुपेश जी ने भी कहा है तो मुझे भी बिल्कुल वैसा ही है जो मैंने पहले टारगेट रखे थे। I think 7200 की तैयारी कर रहा है, बट ये फेज मैनर में जाएगा क्योंकि अभी भी हमारे पास 1-1.5 महीने का समय है और बरसात या कुछ डिमांड में कुछ चेंजेस आता है तो उसका इम्पैक्ट रहेगा। बट एक ध्यान रखिए, जनवरी 2023 के अंदर हमने 6600 का एक हाई देखा था, तो ये लेवल अभी भी मैंने फिजिकल मार्केट में भी देखा या डेटा पे देखते हैं तो जब भी भाव 6400 6500 के करीब आते हैं तो एक डर का माहौल बना है कि इसके ऊपर जाएगा नहीं, नहीं जाएगा, जिसकी वजह से बाजार में सेलिंग आ जाता है। बट अगले 2 महीने का व्यू लेके चलते हैं हम लोग, मतलब 15 अक्टूबर तक का अगर व्यू लेके चलते हैं तो मुझे लगता है कि प्राइसेस 6650 का लेवल जनवरी वाला ब्रीच करके 70 to 50 का लेवल इजीली दिखा सकता है। और गवार गम में भी रेशियो वाइज काफी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है जो मुझे लगता है कि आराम से 14,500 से 14,600 तक का लेवल दिखा देगा। वहीं अगर हल्दी की बात करें तो हल्दी के फंडामेंटल्स काफी हमने देखा था कि काफी श्रिंकिंग थे, जिसकी वजह से प्राइसेस 2 महीनों में डबल होते हुआ दिखाई दिया। हमने 6500 से लगभग 18,000 का लेवल ऑलरेडी अचीव कर चुके हैं। टेक्निकली मुझे लगता है मार्केट में एक करेक्शन ड्यू है, बट फंडामेंटल इतने मजबूत है, बाय ऑन ड्रॉप की रणनीति बना के चलिए। तो टाइम भी मुझे लगता है प्राइसेस में हो सकता है कि 14,500 15,000 तक का एक पुल बैक मिलता है और कंसोलिडेट करता है, वहां से एक बाइंग बनती है जो डेफिनेटली अगर हम अक्टूबर एंड या नवंबर तक की बात करें तो 20,000 का लेवल आराम से क्रॉस कर जाएगा। बट करंट लेवल से मुझे लगता है कि हल्दी थोड़ा सा कंसोलिडेशन कंटिन्यू रहेगा जब तक 18,000 का लेवल ब्रीच नहीं करता है। हाई पॉसिबिलिटी के 14,500 15,000 का लेवल मिलेगा, वहां पे आपको फ्रेश एंट्री करनी चाहिए। 18,000 के ऊपर 20,000 से 20,600 का जोन वापस रिटेस्ट नया हाई बनाता हुआ दिखाई देगा।
ओके ठीक है, तो ये राय आपकी बन गई एग्री मार्केट पर। अब हम आते हैं नॉन एग्री मार्केट पर, गोल्ड पर। गोल्ड में मनोज जी क्या व्यू है आपका आज के लिए? क्योंकि गोल्ड का मार्केट भी ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है, एक रेंज में ही ट्रेड कर रहा है। आज मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, करीब 200 रुपए के आसपास की तेजी है। क्या करें सर गोल्ड में आज?
नमस्कार मृत्युंजय जी, बिल्कुल एक काफी साइडवेज ट्रेड हमने ये पूरे सप्ताह देखी है सोना चांदी दोनों में ही। और सोना अब यहाँ पे $1920 जो एक अहम सपोर्ट था उसके आसपास ट्रेड हो रहा है। और चाइना के जो खराब आंकड़ों के बाद चाइना से स्टिमुलस की भी बातें आ रही है और नेक्स्ट वीक में शायद वहां से रेट कट और बाकी और भी स्टिमुलस जो है देखने को मिले, तो वो कहीं ना कहीं निचले स्तरों पर कीमतों को सपोर्ट कर सकता है। वर्तमान लेवल पर अब शॉर्ट करना यहाँ पर रिस्क रिवार्ड के लहजे से अगर देखेंगे तो वो फेवरेबल नहीं होगा। तो हमारा मानना है कि यहाँ पे 58,400 के स्तर पर गोल्ड अक्टूबर वायदा में आज शाम के समय लॉन्ग कर सकते हैं।
58,250 का एक स्टॉप लॉस रखें। बड़ी तेजी भी नहीं है, 58,600, 650 ये स्तर देखने को मिल सकते हैं, तो एक दायरे में बना रह सकता है, लेकिन थोड़ी बढ़त यहाँ पे जो है शाम के सत्र में देखने को मिल सकती है शॉर्ट कवरिंग के चलते भी। तो 58,400 के स्तर पर बाइंग की सलाह रहेगी।
ओके, तो आप 58,400 पर बाइंग की राय, टारगेट 58,650 का, 58,250 पर आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अब शुरू करते हैं सवाल जवाब, और पहला सवाल है अंकुर का, गुजरात से जुड़ रहे हैं हमारे साथ। पूछिए अंकुर।
नमस्ते सर जी। सर मेरा सवाल सिल्वर पे है।
नमस्कार, पूछिए।
मेरा मेगा लॉट सिल्वर का 73,000 पे 3 लॉट है, तो मुझे
अच्छा, 73,000 पे 3 लॉट बाई किया आपने।
हाँ, तो मुझे कब एवरेज करनी चाहिए? 3-4 महीने में रुक सकता हूँ, 4 महीने तक।
बताइए मनोज जी, क्या करना चाहिए इनको? 73,000 पे इनकी बाइंग है, 3-4 महीने ये रुक सकते हैं, 70,347 का भी भाव है, क्या करना चाहिए इनको?
69,000 के आसपास मिलता है तो वहां पे एवरेज करने की सलाह रहेगी 67,700 के स्टॉप लॉस से। हमारा मानना है कि दिवाली तक कीमतें फिर एक बार 75,000 तक के स्तर जो है वो दिखा सकती है। तो अगर 69,000 के स्तर आते हैं तो एवरेज करने की सलाह रहेगी। 2 से 3 महीने ये रुक सकते हैं तो बिल्कुल 75,000 तक के स्तर फिर एक बार चांदी में देखने को मिल सकते हैं। पोजीशन होल्ड करने की सलाह रहेगी 67,700 के स्टॉप लॉस।
ठीक है, तो इस पे आप नज़र रखिए। ये राय आपकी हो गई चांदी पे। चलिए आगे बढ़ते हैं और <coughs> रुक करेंगे कुछ और कॉलर का। गोविंद हमारे साथ जुड़े हैं एमपी से, मध्य प्रदेश से। पूछिए गोविंद जी।
जी, मेरा सवाल ये है कि मुझे फिजिकल में सिल्वर खरीदना है तो कौन सा समय अच्छा है, कब खरीदूं?
अच्छा, फिजिकल में आपको चांदी खरीदना है। अजय जी बताइए, फिजिकल में ये भाव ठीक है खरीदने का अभी या थोड़ा और वेट करें?
देखिए प्रीतम जी, फंडामेंटल काफ़ी मजबूत है और ज़्यादा करके हम देखते हैं कि जैसे हम ऑन सीजन का टाइम देखते हैं, शादी ब्याह का, ये अभी जो लास्ट क्वार्टर रहेगा वो स्ट्रॉन्ग रहेगा, तो ज़्यादा करके प्रीमियम बढ़ने चालू हो जाते हैं। तो मुझे लगता है अगर अभी आपको अगर 70-70,500 की रेंज में मिल रहा है फिजिकल में तो आप बिल्कुल चांदी लेके चलिए। दूसरा विकल्प है आपके पास ETF। Indian market में सिल्वर ETF launch हो चुके हैं, चाहे हम निप्पॉन की बात करें, DSP, Kotak, इन सब के सिल्वर ETF launch हो चुके हैं। It is as good as physical buy जो आप कर रहे हो, तो आप आराम से ETF में भी बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि ETF में आपको बिड और आस्क या फिर हम बोल सकते हैं जो प्रीमियम है या मेकिंग चार्जेस वो बच जाते हैं। तो आप सिल्वर ETF में तुरंत निवेश कर सकते हैं, जो एक 6-8 महीना, साल भर का व्यू या उससे ज़्यादा का व्यू के लिए फिजिकल भी ले सकते हैं, but ETF I would prefer के ज़्यादा अच्छा रहेगा, जहाँ पे आपको रिटर्न अच्छे एज कम्पेयर टू फिजिकल मिलते हुए दिखाई देंगे।
ओके ठीक है, तो ये राय आपकी हो गई सिल्वर के ऊपर, इस पर आप नज़र रखिए। 70,317 ये चांदी का ताज़ा भाव है। क्रूड पर मनोज जी क्या कमेंट है आपका? क्रूड में क्या करें आज के लिए, क्या ट्रेड देख रहे हैं आप कच्चे तेल में?
कच्चे तेल में हमारा मानना है कि 6580 6600 के स्तर काफी अच्छे लेवल होंगे। अगर यहाँ से और 40-50 रुपए की गिरावट आती है तो निचले स्तरों पर फिर एक अच्छा सपोर्ट जो है वो देखने को मिलेगा। तो 6600 के आसपास की कीमतें मिले तो वहां पे लॉन्ग करने की सलाह रहेगी। 6520 का एक स्टॉप लॉस लगा लें। ऊपर में 6780, 6800 ये फिर अगले 1 से 2 सेशन में देखने को मिल सकते हैं।
ठीक है, तो इस पे आप नज़र रखिए कच्चे तेल पर। अच्छा, कॉपर में क्योंकि चाइना को लेकर लगातार चिंता बनी हुई है, हालांकि चाइना अपनी तरफ से इसको डाउन प्ले करने की कोशिश कर रहा है इकोनॉमी की खबरों को, लेकिन फिर भी मार्केट में कंसर्न है चाइना को लेकर। अजय जी, तो कॉपर में क्या करें?
बिल्कुल, हमने कंसर्न्स बनते हुए देखे हैं। यहाँ पे अभी फाइनेंशियल बैंक्स के ऊपर भी कंसर्न्स आए, प्रॉपर्टी मार्केट में पिछले हफ्ते तक अपडेट आ रहे थे कि बाय वन गेट वन जैसी सिचुएशन चाइना में बन रही है, उसी चीज़ को डाउनप्ले करने के लिए उन्होंने काफ़ी डिवैल्यू करने की भी कोशिश की है। साथ में हमने देखा कि रेट कट भी किया, तो ये जो एफर्ट्स है वो कंटिन्यू दिखा रहे हैं। बट टेक्निकली अगर हम देखें तो 756 का लेवल दिखने के बाद प्राइसेस ने एक अच्छा खासा करेक्शन ले लिया था 720 का। तो टाइमिंग मुझे लगता है मार्केट एक कंसोलिडेशन जोन में जाएगा, क्योंकि एक तरफ हम देख रहे हैं कि डॉलर में अब स्टेबिलिटी आ रही है, क्योंकि फेड के मिनट से पहले डॉलर में तेजी बनी हुई थी, बट पिछले 2 दिन से हम देख रहे हैं डॉलर इंडेक्स भी रुक गया है, जो तेजी आ रही थी यहीं चाइना ने स्टेप इन करना चालू कर दिया। तो I think down side काफी रेस्ट्रिक्टेड रहेगा। मुझे लगता है 721 के करीब लेके चलिए, 715 का स्टॉप लॉस रखिए, एक दो दिन का व्यू लेके चलिए, 730 का लेवल वापस रिगेन कर लेगा, बट करंट लेवल से शॉर्ट नहीं करना चाहिए।
करंट लेवल से आप करें कि शॉर्ट नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट कॉलर मोतू राम है राजस्थान से, पूछिए।
जी sir, good evening.
Good evening, पूछिए।
सर जी, केजे जी सवाल है, 50 बोरी गुआर हाजिर में पड़ा है सर, ये 2 महीने में 10,000 तक जा सकता है क्या?
<laughs> 10,000 बताइए केडिया जी, हाजिर का ग्वार है इनके पास 50 बोरी,
देखो, सभी से मुझे रिक्वेस्ट यही है कि हम 2013 में जो रैली देखी थी, अभी भी हम उम्मीद लेके चल रहे हैं कि 2013 वाला सीन वापस आ जाएगा क्या, तो बिल्कुल ऐसा लग रहा नहीं है, because वो टाइम पे हमने देखा सेल प्रोडक्शन का एक तरह का इनोवेट हुआ था, जिसकी वजह से ये बड़ी रैली आई थी। टाइमिंग फंडामेंटल जो दिखा रही है वो पॉजिटिव जरूर है, बट इसको रिव्यू करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे लगता है कि अक्टूबर मिड तक, जैसे मैंने बताया अभी कि 7000 7200 तक का जोन एक बार दिखा रहा है, वहां पे अगेन रिव्यू करना चाहिए। बट टाइमिंग मुझे लगता है कि इनको बने रहना चाहिए 7-7200 की रेंज में। फिर से हम रिव्यू करेंगे करंट फंडामेंटल क्या रहेंगे वो टाइम पे, बट टाइमिंग बने रही है 7200 के टारगेट के लिए।
200 का टारगेट। कह रहे हैं कि फिलहाल तो यही आप ध्यान में रखिए, 10,000 अभी थोड़ा दूर होगा, लेकिन 7200 अजय जी कह रहे हैं कि जल्द आ सकता है, इस पर आप नज़र बनाकर चल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और कमोडिटी की बात करते हैं कि वहाँ पर आपका क्या इस बीच दीपक जुड़ रहे हैं, पूछिए दीपक जी।
सर मैं ये पूछ रहा था सर, चने में ये क्या नाम है NCDEX पे भी नहीं है, फिर उसके बाद इसमें बहुत तेजी आ रही है सर दालों में, ये क्या वजह है इसकी?
बताइए मनोज जी, दालों में इतनी तेजी क्यों?
दालों में बिल्कुल यहाँ पे शॉर्टेज थी और हम देख रहे थे कि चना पिछले 2 सालों से एमएसपी और उसके नीचे ट्रेड कर रहा था। तो गत वर्ष भी जो है सोइंग में काफी हम यहाँ इफेक्ट आते हुए देखे थे और इस वर्ष भी अभी से जो हम देख रहे हैं कि मौसम की जो बेरुखी चल रही है, चाहे वो राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो या महाराष्ट्र हो, तो यहाँ पे अब ये धारणा बनती जा रही है कि जो नेक्स्ट क्रॉप है रबी का, वहां भी जो है डेफिसिट रह सकता है पल्सेस का। तो उसी के चलते सारे पल्सेस में जो है बढ़त देखने को मिल रही है। तो अब ये ट्रेंड कंटिन्यू हो सकता है। हाँ, अगर अगस्त एंड में या सितंबर फर्स्ट हाफ में अगर यहाँ पे थोड़ा सा मानसून में सुधार होता है तो फिर एक मुनाफा वसूली देखने को मिल सकती है। लेकिन जिस तरह से अभी जो फंडामेंटल्स डेवलप हो रहे हैं तो वो कीमत को यहाँ पे सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं।